ठीक है। आज हम लोग जो करेंगे क्लास वो साइंस का करेंगे, ठीक है, विज्ञान का करेंगे और 40 क्वेश्चन को करेंगे हम लोग। आज जो करेंगे हम लोग किसका, 40 क्वेश्चन एट का करेंगे, ठीक है। हाँ,
आज जो करेंगे हम लोग किसका चालीस क्वेश्चन एट का करेंगे, ठीक है।
best of luck sir, the learning rose, thank you. हाँ, मैथ का कब करेंगे सर? इंग्लिश और हिंदी का करिए Class 9, ठीक है, उसको भी स्टार्ट कर देंगे, हिंदी का और इंग्लिश का भी। चलो स्टार्ट करते हैं सेशन को।
चलो स्टार्ट करते हैं सेशन को।
हम्म, चलिए <clears throat> तो इसका पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं आज का। देखिए हम लोग इसमें पूरा 40 क्वेश्चन करेंगे,
तो इसका पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं।
40 क्वेश्चन को करेंगे। अब देखिए इसका आज का पहला क्वेश्चन हम लोग क्या है, 61 से स्टार्ट होगा और 100 तक का आपका खत्म होगा, ठीक है। 61 से स्टार्ट होगा, 100 तक आपका खत्म हो जाएगा। 40 क्वेश्चन होगा टोटल। चलो तो सबसे पहला क्वेश्चन जो आपका स्टार्ट होता है, देखिए क्या है, कोशिका में गुणसूत्र कहाँ पाए जाते हैं, ठीक है। तो आपको बताना है बच्चों, कोशिका में गुणसूत्र कहाँ पे पाए जाते हैं, केंद्रक, कोशिका, तारक या फिर कवक, ठीक है। फर्स्ट का आंसर केंद्रक, माई सेल्फ, हाँ ठीक है। क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर, हाँ,
क्वेश्चन नंबर वन का आंसर,
कोशिका में गुणसूत्र कहाँ पाए जाते हैं,
कोशिका में गुणसूत्र कहाँ पाए जाते हैं?
4 नहीं होगा बाबू, ठीक है, 1 होगा इसका, ठीक है। कोशिका में गुणसूत्र कहाँ पाए जाते हैं, तो केंद्रक में पाए जाते हैं। कहाँ पे, केंद्रक में। ऑप्शन नंबर 1 इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं अब हम लोग दूसरे सवाल में इसका। चलिए दूसरा सवाल क्या है यहाँ पे, देखिए, निम्नलिखित में किसको पीटकर पतली चादरों के रूप में परिवर्तित किया जा सकता है, जस्ता, फास्फोरस, गंधक या फिर ऑक्सीजन, ठीक है। 62 का बताइए जल्दी से।
फास्फोरस, गंधक या फिर ऑक्सीजन।
जिंक, जस्ता, चलिए ठीक है।
तो बताइए जल्दी से।
अंशुल कुमार, ठीक है, मरीन मैं गेमिंग, चलिए सही जा रहे हैं आप लोग। फौजी यादव मिस कर गए, ठीक है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा जस्ता हो जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित में किसको पीटकर पतली चादर के रूप में परिवर्तित कर सकते हैं, तो जस्ता को, जिंक को हम लोग पतली पीट करके पतली चादर के रूप में परिवर्तित कर सकते हैं। और यह गुण जो कहलाता है बच्चों, इसको हम लोग आघात वर्धनता कहते हैं, ठीक है, ये भी याद रखना। चलिए अगला सवाल में हम लोग देखते हैं, अगला सवाल क्या है, देखिए 63 का बताइएगा आप लोग क्या है, ईस्ट का उपयोग निम्न में के उत्पादन में होता है, किसके उत्पादन में होता है, चीनी, अल्कोहल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ऑक्सीजन। जल्दी से बताइएगा इसका।
एल्कोहल, माई सेल्फ, ठीक है। आप ज़रूर लिखेंगे यहाँ पे कि आप कौन से आंसर कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि हमारे पास जो भी आंसर आ रहा है, ठीक है, थोड़ा सा लेट से आ रहा है, ट्वेंटी सेकेंड का, टेन सेकेंड के लेट से आ रहा है, ठीक है। हाँ,
ट्वेंटी सेकंड कल टेन सेकंड के लेट से आ रहा है, ठीक है।
मॉडल पेपर कहाँ मिलेगा, ठीक है। देखो मॉडल पेपर आप लोग को आएगा 2023 का, तो वो हम आप लोग को दे देंगे, प्रोवाइड करवा देंगे, ठीक है। चैनल पे आप लोग को मिल जाएगा, तो बने रहना है चैनल पे। और पिछला देखना है जब, ठीक है, हम मैंने 2019 से लेके 2019 से लेके 2022 तक का कंप्लीट करवा दिया। अगर उसे देखना है तो चैनल पे विजिट करें, ठीक है। चलो हाँ, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, अल्कोहल हो जाएगा बच्चों, ठीक है। अल्कोहल, ईस्ट का उपयोग निम्न में के उत्पादन में होता है, तो अल्कोहल में होता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं अब हम लोग 64 में, सूक्ष्म जीव कहाँ पाए जाते हैं, ठीक है, जल, वायु, मिट्टी, इनमें से सभी, ठीक है, जल्दी से बताइए सूक्ष्म जीव कहाँ पाए जाते हैं।
जल्दी से बताइए।
9 बजे कौन सा साइंस का करवा देंगे, नाइन्थ का, ठीक है। हाँ,
नौ बजे कौन सा साइंस का करवा देंगे ना।
4 नंबर माई सेल्फ, बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है, 4। सभी कोई आंसर करेंगे आप लोग, ठीक है, सभी कोई आंसर कीजिए। हाँ, इनमें से सभी बिल्कुल सही है, ठीक है। सूक्ष्म जीव कहाँ पाए जाते हैं, तो इनमें से सभी, जल में भी पाए जाते हैं, वायु में भी और मिट्टी में भी, चारों तीनों जगह पाया जाता है, सभी जगहों पे, सभी जगहों पे सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल की तरफ। हाँ, 65 नंबर सवाल देखेंगे आप लोग।
आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल।
65, इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह को कहते हैं विद्युत धारा, इलेक्ट्रोड, विद्युत अपघटय, विद्युत लेपन, ठीक है। 65 का बताइएगा, 65 का इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह को कहते हैं।
सिक्सटी फाइव का इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह को
मंजीत यादव, मरीन में गेमिंग, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। टेक सक्सेस नहीं, ये आप गलत बता रहे हैं। हाँ, तो 1 नंबर इसका राइट हो जाएगा, ठीक है, विद्युत धारा, ठीक है। इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह को क्या कहते हैं बच्चों, तो विद्युत धारा कहते हैं, ठीक है, याद रखना है। चलो आगे बढ़ते हैं अब हम लोग अगले सवाल की तरफ। 66 सवाल देखिए, 66 में क्या है, निम्न में, निम्न में से कौन सा आहार किशोरों के लिए सर्वोचित है, ठीक है। तो चिप्स, नूडल, कोक, रोटी, दाल, सब्जी या चावल, नूडल्स, बर्गर या रोटी, चिप्स, लेमन पे, बताइए इसका आंसर कौन सा हो जाएगा।
देखिए नाइन्थ का भी टाइमिंग सेट नहीं हुआ है, ठीक है, टाइमिंग सेट होगा मैं उसे भी बता दूंगा, ठीक है। हाँ इसको बता दो जल्दी से, निम्न में से जो आहार है किशोर के लिए सर्वोचित है, मतलब अच्छा है, ठीक है, हम लोग के खाने के लिए अच्छा है, कौन सा आहार, कौन सा खाना, देखो जल्दी से बताओ। हाँ दो नंबर बिल्कुल सही जा रहे हैं आप लोग, ठीक है। रोटी दाल सब्जियां, ये जो है हम लोग का आहार के लिए सबसे अच्छा है, ठीक है, सर्वोत्तम है, रोटी दाल सब्जियां, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं अब हम लोग अगले सवाल की तरफ। सिक्सटी सेवन नंबर, प्रति इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को कहते हैं ताप, दाब, अभिकर्षण, अपकर्षण। जल्दी से बताइए सिक्सटी सेवन का सवाल का आंसर।
दाब, अभिकर्षण, अपकर्षण। जल्दी से बताइए सिक्सटी सेवन का सवाल का आंसर।
हाँ, प्रति इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को क्या कहते हैं?
हाँ, प्रति इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को क्या कहते हैं?
दाब, बिल्कुल सही जा रहे हैं आप लोग, ठीक है, दाब होगा, ठीक है, इसका आंसर। प्रति इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को हम लोग दाब कहते हैं, ठीक है, दाब, प्रेशर, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल की तरफ। सिक्सटी एट नंबर सवाल, देखिए एलपीजी का जलना एक उदाहरण है तीव्र दहन का, स्वतः दहन का, मंद दहन का, विस्फोट का, ठीक है।
दहन का, स्वतः दहन का, मंद दहन का, विस्फोट का।
हम्म सिक्सटी एट का बताइएगा आप लोग, ठीक है, जा रहे हैं आप लोग। अंशुल कुमार बिल्कुल सही जा रहे हैं आप लोग, ठीक है।
अंशुल कुमार,
मंजीत यादव नहीं, गलत कह रहे हैं, हाँ
मंजीत यादव नहीं।
हाँ, तो एलपीजी का जलना एक उदाहरण है तीव्र दहन का, ठीक है, तेज जलता है एलपीजी। और एलपीजी का फुल फॉर्म आप लोग जल्दी से बता दो कमेंट करके, ठीक है, एलपीजी का फुल फॉर्म बता दो,
एलपीजी का फुल फॉर्म बता दो,
जल्दी से बताइएगा एलपीजी का फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है।
जल्दी से बताइएगा एलपीजी का फुल फॉर्म क्या है?
लिक्विड पेट्रोलियम गैस, ठीक है, मैं सेल्फ बिल्कुल सही जवाब आप लोग जा रहे हैं, ठीक है, liquid petroleum gas. Education Amit, Manjeet Yadav, ठीक है, बिल्कुल सही है, ठीक है। एलपीजी का जो फुल फॉर्म होता है वो लिक्विड पेट्रोलियम गैस होता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में, सिक्सटी नाइन में, सिक्सटी नाइन में देखेंगे एक युग्मनज में पाए जाने वाले केंद्रकों की संख्या होती है एक, दो, चार, इनमें से कोई नहीं।
संख्या होती है एक, दो, चार, इनमें से कोई नहीं।
हाँ, एक युग्मनज में पाए जाने वाले केंद्रकों की संख्या कितनी होती है बताओ जल्दी से।
आने वाले केंद्रकों की संख्या कितनी होती है?
एक एक एक, बिल्कुल सही है आप लोग का, ठीक है, एक इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। एक युग्मनज में पाए जाने वाले केंद्रकों की संख्या एक होती है, ठीक है, ऑप्शन नंबर वन इसका राइट हो जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल की तरफ। हाँ, सेवेंटी नंबर सवाल देखिए आप लोग, सामान्य नेत्र के लिए स्पष्ट देखने की न्यूनतम दूरी क्या है?
आप लोग सामान्य नेत्र के लिए स्पष्ट देखने की न्यूनतम दूरी क्या है?
सामान्य नेत्र के स्पष्ट देखने की न्यूनतम दूरी क्या है, जल्दी से बताइएगा। 20 centimetre, 25 centimetre, 45 centimetre, 100 centimetre. 25 centimetre,
पैंतालीस सेंटीमीटर, सौ सेंटीमीटर।
हाँ सही है, ठीक है, 25 सेंटीमीटर इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। न्यूनतम दूरी पूछा तो 25 सेंटीमीटर, लेकिन अधिकतम दूरी पूछा, ठीक है, तो अनंत हो जाएगा बच्चों, ठीक है, क्या हो जाएगा, अनंत हो जाएगा, याद रखना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल की तरफ। 71, खरीफ फसल के उदाहरण हैं गेहूं, चना, मटर, धान। जल्दी से कीजिएगा कमेंट आप लोग।
के उदाहरण
हाँ, खरीफ फसल के उदाहरण हैं।
कीजिएगा कमेंट आप लोग। हाँ, खरीफ फसल के उदाहरण
हाँ बिल्कुल सही जा रहे हैं मंजीत यादव। हाँ, इसका सही जवाब जो होगा गेहूं हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, गेहूं। खरीफ फसल का एक उदाहरण क्या है, गेहूं है। बाकी जो भी नजर आ रहा आपका, ठीक है, वो सब रबी फसल हो जाएगा।
क्या है? गेहूँ है। आपका, ठीक है, वो सब रबी फसल हो जाएगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में। हाँ, पृथ्वी के निकटतम तारा, निकटतम कौन सा है, तारा है, ठीक है, जल्दी से बताइएगा आप लोग।
निकटतम तारा, निकटतम कौन सा है, तारा है? ठीक है, जल्दी से बताइएगा आप लोग।
एक मिनट बच्चों, ठीक है, 71 का जो सवाल का आंसर होगा ना, ये आपका धान होगा, ठीक है, खरीफ फसल में। रबी फसल में आपका आता है गेहूं, चना, मटर, ठीक है। हाँ, तो धान आ जाएगा खरीफ फसल में, सॉरी मे, मे, मेरे से मिस्टेक हुई है, ठीक है। हाँ, तो इसमें 4 होगा। हाँ, 72 का आप बता दो, पृथ्वी के निकटतम तारा कौन सा है?
फोर होगा। हाँ, सेवेंटी टू का
मृग, शर्मिष्ठा, सूर्य, ध्रुव तारा। 72 का बताइएगा आप लोग।
शर्मिष्ठा, सूर्य, ध्रुव तारा। सेवेंटी टू को बताइएगा आप लोग।
हाँ, सूर्य हो जाएगा। पृथ्वी का सबसे जो नज़दीक तारा है ना वो सूर्य है। क्या है? सूर्य है, याद रखना। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में।
क्या है सूर्य?
73 नंबर पे क्या लिखा हुआ है? निम्नलिखित, निम्नलिखित में कौन ग्रह नहीं है? ठीक है, सीरियस, मंगल, बुध, शनि।
में कौन ग्रह नहीं है? ठीक है, सीरियस, मंगल, बुध, शनि।
हाँ, कौन सा ग्रह नहीं है आपको बताना है यहाँ पे, ठीक है। वन नंबर बिल्कुल सही जा रहे हैं, ठीक है। सीरियस एक गर, ये ग्रह नहीं है, ठीक है। बाकी जो है बच्चों आप लोग का ये मंगल, बुध, शनि, ये सब सारा ग्रह है, ठीक है। ग्रह कितने हैं बच्चों वो भी बता दो आप कमेंट करके, ठीक है। टोटल ग्रह कितने हैं हमारे सौर मंडल में, ग्रहों की संख्या कितनी है?
टोटल ग्रह कितने हैं? हमारे सौर मंडल में ग्रहों की संख्या कितनी है?
हाँ बिल्कुल आठ है, ठीक है। कितने हैं? आठ हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं अब हम लोग अगला सवाल में, सेवेंटी फोर नंबर में, घर्षण को बढ़ाया जा सकता है, कैसे बढ़ाया जा सकता है बच्चों? ठीक है, शक्ति से, चिकना सतह से, तेल से, रुखड़ा से।
शक्ति से चिकना सतह
घर्षण को बढ़ाया जा सकता है,
घर्षण को बढ़ाया जा सकता है।
हाँ इसका बताइएगा आप लोग, घर्षण को बढ़ाया जा सकता है। हालांकि यहाँ सवाल जो होना चाहिए घर्षण को कम किया जा सकता है कैसे, कोई बात नहीं, घर्षण को बढ़ाया जा सकता है।
कोई बात घर्षण को बढ़ाया
क्या हो जाएगा इसका आंसर? फोर नंबर इसका राइट हो जाएगा, रुखड़ा करके, ठीक है। किसी भी चीज़ को हम लोग घर्षण को बढ़ाना चाहें, ठीक है, घर्षण को बढ़ाना चाहें यहाँ पे, तो क्या करेंगे, उस स्थान को, ठीक है, या वो ज़मीन को हम लोग क्या करेंगे, रुखड़ा कर देंगे, तो वो घर्षण बढ़ जाएगा, ठीक है। घर्षण कम कैसे किया जा सकता है, तो वो आपका तेल से किया जा सकता है, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में,
आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला
सेवेंटी फाइव नंबर में, निम्नलिखित में कौन प्राकृतिक रेशे हैं? ऊन, नाइलॉन, रेयॉन, पॉलीथीन। निम्नलिखित में कौन प्राकृतिक रेशे हैं?
पॉलीथीन। निम्नलिखित में कौन प्राकृतिक
सेवेंटी फाइव का क्या बोल रहे हैं? ऊन, हाँ बिल्कुल सही है, ठीक है।
सेवेंटी फाइव का क्या बोल रहे हैं? ऊन। हाँ बिल्कुल सही है।
फोर नंबर नहीं भुवनेश्वर, आप गलत कर रहे हैं, पॉलीथीन नहीं है प्राकृतिक रेशा।
नहीं भुवनेश्वर।
हाँ वन नंबर इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। ये एक प्राकृतिक रेशा है, बाकी जो भी है ये सब कृत्रिम रेशा है, ठीक है। जितना भी है ये सब कृत्रिम रेशा है, मानव इसे खुद बनाता है, नाइलॉन को, पॉलीथीन को, रेयॉन को। ऊन बच्चों आपका एक प्राकृतिक रेशा है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में। अप्रिय ध्वनि को कहते हैं, क्या कहते हैं? शोर, संगीत, कर्णफटा या फिर शोर प्रदूषण। अप्रिय ध्वनि को क्या कहते हैं?
या फिर
माई सेल्फ नॉइस, बिल्कुल सही जवाब है। स्लो चैट बंद कर दीजिए, ठीक है, कल से मैं उसको कर दूंगा बंद, ठीक है। मुझे लगा दिक्कत होगा लेकिन दिक्कत नहीं है, ठीक है, मैं पढ़ लेता हूँ उतना में, ठीक है। हाँ तो अप्रिय ध्वनि को क्या कहते हैं? शोर कहते हैं बच्चों, क्या कहते हैं? शोर। जो जो ध्वनि हमको अच्छा नहीं लगता है, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? शोर, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल की तरफ। सेवेंटी सेवन,
आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल की तरफ।
निम्नलिखित में से किसे घर्षण द्वारा आसानी से अवशोषित और आवेशित नहीं किया जा सकता? ठीक है, प्लास्टिक का पैमाना, तांबे का छड़, फूला हुआ गुब्बारा, ऊनी वस्त्र।
प्लास्टिक का पैमाना, तांबे का छड़, फूला हुआ गुब्बारा, ऊनी वस्त्र।
कॉपर रोड, ठीक है, हाँ दो नंबर बिल्कुल सही है, दो नंबर, हाँ। निम्नलिखित में से किसे घर्षण द्वारा आसानी से अवशोषित नहीं किया जा सकता है? तो तांबे की छड़ इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं अब हम लोग अगले सवाल की तरफ। हाँ, 78 में क्या है, हवा का मुख्य प्रदूषक गैस कौन सा है? ठीक है, carbon monoxide, nitrogen, oxygen, propane.
Carbon monoxide,
हवा का मुख्य प्रदूषक गैस कौन सा है?
हवा का मुख्य
कार्बन मोनोऑक्साइड, माइसेल्फ, बिल्कुल सही है। ठीक है,
कार्बन मोनोऑक्साइड मैसेल, बिल्कुल सही है, ठीक है।
वन नंबर, हाँ चलिए, तो कार्बन मोनोऑक्साइड इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल की तरफ। हाँ, कि, क्या लिखा हुआ है, भारत में राष्ट्रीय उद्यान की कुल संख्या है कितना है बच्चों? ठीक है, मैं इसे खुद से बता देता हूँ। ठीक है, जो चूँकि यहाँ पे कोई भी ऑप्शन आपका जो है पुराना डेटा के हिसाब से दिया हुआ है। ठीक है, तो अभी भारत में जो राष्ट्रीय उद्यान है लगभग 104 है। ठीक है, याद रखना 104। ठीक है, 77, ठीक है, पुराने डेटा के अनुसार 77 ठीक है, लेकिन इसका जो राइट आंसर हो जाएगा 104। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल में। 80 नंबर सवाल क्या लिखा हुआ है, कौन एक प्राकृतिक संसाधन नहीं है? ठीक है, कौन एक प्राकृतिक संसाधन नहीं है? जल, हवा, कपड़ा, मिट्टी।
कौन एक प्राकृतिक संसाधन नहीं है? जल, हवा, कपड़ा, मिट्टी।
अच्छा, सतहत्तर का, सतहत्तर है गाइड में है ना, तो पुराना गाइड होगा ना। अभी आप सर्च करो गूगल पे तो आपका 104 आ रहा है। ठीक है, हाँ, कौन सा प्राकृतिक संसाधन नहीं बताना आपको, तो कपड़ा जो है बच्चों ये प्राकृतिक संसाधन नहीं है, बाकी जल जो है प्राकृतिक है, हवा भी आपको प्राकृतिक से मिल रहा है, मिट्टी भी, लेकिन कपड़ा क्या है बच्चों, ठीक है, ये मानव बनाता है। ठीक है, ये मानव निर्मित है, प्राकृतिक संसाधन नहीं है, मानव निर्मित संसाधन है। ठीक है, तो ये हाँ, चलो अब आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल की तरफ। 81 नंबर सवाल,
एटवन नंबर सवाल,
धातुएं सामान्यतः किस रंग की होती है, बताना है आपको बच्चों। ठीक है, लाल रंग, हरा रंग, पीला रंग, भूरा रंग।
लाल रंग, हरा रंग, पीला रंग, भूरा रंग।
हमें इस लाइव चैट का वीडियो चाहिए, बिल्कुल मिल जाएगा। ठीक है, वीडियो ख़त्म होने के बाद आपको पूरा मिल जाएगा। ठीक है, वीडियो अपलोड मिलेगी आपको चैनल पे।
बाद आपको पूरा मिल जाएगा।
अपलोड मिलेगी आपको चैनल पे।
हाँ, तो धातुएं जो सामान्यतः होती है किस रंग की होती है? भूरा रंग की होती है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल में। धातुएं उष्मा की क्या होती है? सुचालक या कुचालक या अल्पचालक या इनमें से सभी।
सुचालक या कुचालक या अल्पचालक या इनमें से सभी।
धातुएं उष्मा की क्या होती है?
धातुएँ उष्मा की क्या होती है?
सुचालक, हाँ बिल्कुल सही है। धातुएं जो उष्मा की होती है वो सुचालक होती है, ठीक है। हाँ, और अधातुएं जो होती है ना वो उष्मा का कुचालक होता है, याद रखना। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में,
उष्मा का कुचालक होता है, याद रखना। चलो आगे बढ़ते हैं अगला सवाल में, तिरासी नंबर।
तिरासी नंबर में। हाँ 83 में देखिए आप लोग, सूक्ष्म सूक्ष्म जीव कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? देखो ये पिछले बार भी सवाल अभी किए हैं, ठीक है, पीछे किए हैं इसको सभी जगह। चलो सही है, ठीक है, इसमें ज़्यादा टाइम ना लगाएंगे हम लोग, आगे बढ़ेंगे। आगे बताइए 84 का बताइएगा, कौन सा जीवाणु दूध को दही में बदल देता है?
फोर का बताइएगा, कौन सा जीवाणु दूध को दही में बदल देता है?
कौन सा जीवाणु दूध को दही में बदल देता है?
कौन सा जीवाणु दूध को दही में बदल देता है?
Lacto tube tuberculosis, lactobacillus, protozoa, paramecium.
Tuberculosis
हाँ, तो जो लैक्टोबैसिलस है बच्चों ये दूध से दही में बदल देता है, यही जीवाणु जो है दूध से दही में बदल देता है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग पचासी नंबर सवाल में, किशोर अवस्था की उम्र क्या होती है?
पचासी नंबर सवाल में, किशोर अवस्था की उम्र क्या होती है?
हाँ, 10 से 15, 12 से 21, 10 से 19, 18 से 25।
हाँ, दस से पंद्रह, बारह से इक्कीस,
85 का जवाब दीजिएगा आप लोग।
एटी फाइव का जवाब दीजिएगा आप लोग।
हाँ, तो इसका जो आंसर हो जाएगा 10 से 19 वर्ष, ठीक है। किशोरावस्था की उम्र जो है 10 से 19 वर्ष तक है, ठीक है। लड़कों में 21 चला जाता है बच्चों, ठीक है, 10 से 21, लेकिन आपको याद रखना है यहाँ पे 10 से 19। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में, 86 नंबर में क्या लिखा है? किशोरावस्था, किशोरावस्था में लड़कों के उभरे हुए स्वर यंत्र को का क्या नाम है? कंठमणि, पीयूष ग्रंथि, लैरिक्स, हार्मोन ग्रंथि।
का क्या नाम है? कंठमणि, पीयूष ग्रंथि, लैरिंक्स, हार्मोन ग्रंथि।
छियासी का वन बिल्कुल सही जवाब है। हम्म,
छियासी का वन बिल्कुल सही जवाब है
हाँ ठीक है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा, किशोर अवस्था में लड़कों के उभरे हुए स्वर यंत्र का क्या नाम है, तो कंठमणि है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में, सेवन एटी सेवन में क्या लिखा हुआ, बल का मात्रक क्या है, pascal, newton, joule, watt.
Eighty seven
Eighty seven का न्यूटन। चलिए और सब भी कीजिए, ठीक है, कमेंट देखते हैं किसका सही जा रहा है आप लोग का। एट्टी सेवन का न्यूटन, थ्री।
इसका सही जा रहा है आप लोग का
बल का मात्रक है पास्कल, नहीं बाबू गलत है। हाँ दूसरा, अब सही जा रहा है सबका, ठीक है। हाँ तो बल का जो मात्रक है वो न्यूटन है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल में, 88 में,
बल का जो मात्रक है वो न्यूटन है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल।
जब एक वस्तु दूसरे वस्तु पर सीधे भौतिक संपर्क द्वारा बल लगाती है तो उसे कौन सा बल कहा जाता है?
संपर्क द्वारा बल लगाती है।
संपर्कित बल, असंपर्कित बल, चुंबकीय बल, घर्षण बल।
संपर्कित बल, असंपर्कित बल, चुंबकीय बल, घर्षण बल।
88 का बताइएगा आप लोग।
एटी एट के बताइएगा आप लोग।
संपर्कित बल, मेरी मैं गेमिंग, ठीक है। अरे यार तो नाम थोड़ा चेंज कीजिए, ठीक है। हाँ गेमिंग <laughs> लिखा हुआ है ना, हाँ। तो इसका जो आंसर हो जाएगा संपर्कित बल, ठीक है, ऑप्शन नंबर वन इसका राइट हो जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में,
संपर्कित बल, ठीक है, ऑप्शन नंबर वन इसका राइट।
89 में देखिएगा,
अगला सवाल में
89 में देखिए, दहन के लिए कौन सी गैस आवश्यक है? Nitrogen, oxygen, carbon dioxide, carbon monoxide.
आवश्यक है nitrogen, oxygen, carbon dioxide, carbon monoxide.
हाँ नहीं, 40 क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है, 20 क्वेश्चन आएगा आप लोग का, ठीक है, प्रत्येक सब्जेक्ट में। लेकिन इम्पॉर्टेंट के दृष्टि से आप लोग को सारा क्वेश्चन करवा देंगे, ठीक है। साइंस का भी बहुत सारे क्वेश्चन करवाएंगे आप लोग को, सामाजिक विज्ञान का भी, हिंदी, इंग्लिश सारे का मिल जाएगा आप लोग को, ठीक है। और Class 8 वाले बच्चे सुनो आप लोग, ठीक है, अ, सभी सब्जेक्ट का आठ आठ मॉडल सेट कंप्लीट करवाया गया है, ठीक है। और आठ आठ मॉडल सेट में प्रत्येक में बीस बीस क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डाला गया है, ठीक है। तो ज़रूर उसे जाकर देखें, सभी वीडियो को ज़रूर देखें, ठीक है। हाँ
तो ज़रूर उसे जाकर देखें, सभी वीडियो को ज़रूर देखें।
हाँ, तो इसका आंसर जो हो जाएगा ऑक्सीजन। दहन के लिए कौन सी गैस आवश्यक है, तो ऑक्सीजन, ठीक है, ऑप्शन नंबर टू इसका राइट हो जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग।
कौन सी गैस आवश्यक
एलपीजी का पूरा नाम क्या है? देखो अभी इससे पहले पूछे थे हम सवाल, ठीक है, इससे पहले हमने पहले बता दिया था एलपीजी का पूरा नाम क्या है। बहुत सारे बच्चे कमेंट भी किए थे इसका आंसर का।
एलपीजी का पूरा नाम क्या है?
अच्छा, इंग्लिश का नहीं आया है, इंग्लिश का एट का एक अपलोड हो गया है, ठीक है, देख लीजिएगा चैनल पे विजिट करके। 19 का लिक्विड पेट्रोलियम गैस, बिल्कुल सही जवाब, ठीक है, लिक्विड पेट्रोलियम गैस हो जाएगा, ठीक है, एलपीजी का फुल फॉर्म। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल में 91 में, जो जंतु अपने जैसे शिशु को जन्म देते हैं उसे क्या कहते हैं? ठीक है, जरायुज, अंडप्रजक, शिशु प्रजक, अंडायुज।
ठीक है, जरायुज, अंडप्रजक, शिशु प्रजक, अंडायुज।
हिंदी का भी पूरा नहीं आया, हाँ दो, दो आया है अभी, एट का दो करवा दिए हैं, आज एक अपलोड हो गया सामने, उसको जाकर ज़रूर देख लेना।
पूरा नहीं आया। हाँ
हाँ 91 का जो हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा बताइएगा। हाँ, जो जंतु अपने जैसे शिशु को जन्म देते हैं उन्हें क्या कहते हैं? जरायुज कहते हैं, ठीक है। जो बच्चे का जन्म देते हैं उसे क्या कहते हैं? जरायुज, ठीक है। और जो अं-, अंडे देते हैं, ठीक है, जो जंतु शिशु को जन्म ना देकर अंडा देते हैं उसको हम लोग अंडप्राजक कहते हैं, ये भी याद रखना, ठीक है। क्वेश्चन यहाँ पर लड़ सकता है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में। 92 में देखिएगा आप लोग,
यहाँ पलट सकता है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल में। 92 में देखिएगा आप लोग,
हाइड्रा का अलैंगिक जनन क्या कहलाता है? द्विखंडन, बहुखंडन, मुकुलन, प्रजनन।
जनन क्या कहलाता है? द्विखंडन, बहुखंडन, मुकुलन, प्रजनन।
92 का बताइएगा।
92 को बताइएगा।
हाँ 3 नंबर सही जा रहे हैं आप लोग। 92 का बताइएगा, 92 का।
हाँ थ्री नंबर
91 का कौन बता रहा है? 3, अच्छा 90 का। 91 का 3 नहीं होगा, 91 का जरायुज होगा, हाँ 1 होगा। हाँ 92 का बताइए आप लोग।
वन का जरायुज होगा, हाँ वन होगा। हाँ 92 का बताइए।
हाइड्रा का अलैंगिक जनन,
हाइड्रा का अलैंगिक जनन,
हाइड्रा का अलैंगिक जनन क्या कहलाता है बच्चों? तो मुकुलन कहलाता है। ऑप्शन नंबर 3 इसका राइट हो जाएगा, ठीक है।
हाइड्रा का
हाँ बहुत सारे बच्चे सही जवाब दिए इसका। चलो आगे देखते हैं हम लोग अगला सवाल में।
हाँ बहुत सारे बच्चे सही जवाब दिए।
93 में देखिए, वे वस्तु वे जो प्रकाश उत्सर्जित करती है क्या कहलाती है?
चलो आगे देखते हैं हम लोग।
प्रदीप्त, अप्रदीप्त, प्रकाश पुंज, इनमें से कोई नहीं।
क्या कहलाती है? प्रदीप्त, अप्रदीप्त, प्रकाश पुंज इनमें से कोई नहीं।
हम्म बताइएगा इसका। वे वस्तुएं जो प्रकाश उत्सर्जित करते हैं
हम्म, बताइएगा इसका। वे वस्तु जो प्रकाश उत्सर्जित करते हैं,
क्या कहलाती है? तो जो प्रकाश उत्सर्जित करता है उसको प्रदीप्त वस्तुएं कहते हैं, ठीक है। 93 का 1 सही जा रहे हैं आप लोग।
प्रकाश उत्सर्जित करता है उसको प्रदीप्त वस्तुएं कहते हैं, ठीक है। 93 वन सही जा रहे हैं आप लोग।
हाँ तो ऑप्शन नंबर वन इसका राइट हो जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में। 94 का देखिएगा, सूर्य का श्वेत प्रकाश कितने रंगों का होता है?
फोर का देखिएगा।
पाँच, छः, सात, आठ।
प्रकाश कितने रंगों का होता है?
94 का बिल्कुल सही जवाब, ठीक है, सेवन हो जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में।
बिल्कुल सही जवाब।
95 का देखिएगा, झारखंड की एक प्रमुख आपदा इनमें से क्या है? बाढ़, भूकंप, ज्वालामुखी, तड़ित।
झारखंड की एक प्रमुख आपदा इनमें से क्या है? बाढ़, भूकंप, ज्वालामुखी, तड़ित।
हाँ नाइन्टी फाइव फाइव का, हाँ मैं सेल्फ सही जा रहे हैं आप लोग, ठीक है।
नाइन्टी फाइव फाइव का हाँ मैं सेल्फ सही जा रहे हैं आप लोग, ठीक है।
हाँ तो इसका तड़ित आंसर हो जाएगा, ठीक है। झारखंड की एक प्रमुख आपदा क्या है? तो तड़ित है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में। पृथ्वी के भूपटल का कंपन क्या कहलाता है? भूकंप, ज्वालामुखी, तड़ित, दैविक प्रकोप।
क्या कहलाता है? भूकंप, ज्वालामुखी।
96 का बताइएगा।
नाइन्टी सिक्स का बताइएगा।
हाँ 96 का जो वन होगा, ठीक है, पृथ्वी के भूपटल का कंपन क्या कहलाता है? तो भूकंप कहलाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा इसका राइट, ठीक है।
कहलाता है तो भूकंप कहलाता है, ठीक है।
सेशन खत्म होने के बाद बच्चों आप लोग को ये वीडियो जो है यूट्यूब पे मिल जाएगी, ठीक है, हमारे चैनल पे मिल जाएगा, ठीक है। आप सभी को शेयर ज़रूर कर देना, ठीक है, अगर अभी लाइव नहीं है तो, ठीक है, शेयर ज़रूर कर देना उन सभी को। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में 97 में।
शेयर ज़रूर कर
वायुमंडल में किस गैस की मात्रा सबसे अधिक होती है? Nitrogen, oxygen, carbon dioxide, carbon monoxide.
मात्रा सबसे अधिक होती है nitrogen, oxygen, carbon dioxide.
97 का बताइएगा।
Ninety seven का बताइएगा।
हाँ नाइट्रोजन हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है, क्या हो जाएगा? नाइट्रोजन। वायुमंडल में किस गैस की सबसे अधिक मात्रा है? तो नाइट्रोजन का है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में 98 में।
तो नाइट्रोजन का है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल है नाइन्टी।
हमें स्वच्छ श्वसन के लिए किस गैस की आवश्यकता होती है?
हमें स्वच्छ श्वसन के लिए किस गैस की आवश्यकता होती है?
Carbon dioxide, oxygen, carbon di dioxide
Carbon dioxide, oxygen, carbon di dioxide.
और आपका है आर्गन। बताइएगा इसका कौन सा आंसर हो जाएगा?
Are बताइएगा इसका कौन सा आंसर हो जाएगा?
98 का ऑक्सीजन है ना। स्वच्छ श्वसन के लिए किस गैस की आवश्यकता होती है? तो ऑक्सीजन की। ऑप्शन नंबर टू इसका राइट हो जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में।
ऑप्शन नंबर टू इसका राइट हो जाएगा।
99 में देखिएगा, रबी फसल का उदाहरण है धान, मकई, गेहूं, सोयाबीन।
रबी फसल का उदाहरण है धान, मकई, गेहूँ, सोयाबीन।
हम्म उस समय हम लोग खरीफ फसल को रबी फसल समझ रहे थे, है ना, मिस हो गया था थोड़ा सा। हाँ, नाइन्टी नाइन का बताइएगा आप लोग, नाइन्टी नाइन का थ्री। हाँ, रबी फसल का उदाहरण क्या है? तो यहाँ पे गेहूँ है, ठीक है, रबी फसल का उदाहरण गेहूँ है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में, और ये सेशन का लास्ट सवाल रहेगा बच्चों, उसके बाद हम लोग आपस में बात करेंगे, चर्चा करेंगे अपने एग्जाम के बारे में। सूर्य का सबसे बड़ा ग्रह क्या है?
काम के बारे में। सूर्य का सबसे
सूर्य का सबसे बड़ा ग्रह क्या है? हंड्रेड का आंसर बताइएगा। हंड्रेड का सी, एकदम सही जा रहे हैं बच्चों, ठीक है। हाँ, इसी तरीके से तैयारी कीजिए आप लोग, ठीक है, ताकि सभी सवाल को आप लोग एग्जाम में करके आएँ, ठीक है, एक भी सवाल छोड़ के नहीं आना है। हाँ, तो सूर्य का सबसे बड़ा ग्रह क्या है? बृहस्पति है बच्चों, जुपिटर है, ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। और सबसे छोटा ग्रह आप लोग कमेंट करके जल्दी से अभी बताओ, ठीक है, सबका जवाब आना चाहिए, सबका जवाब।
और सबसे छोटा
सबसे छोटा ग्रह, सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह।
का जवाब सबसे छोटा ग्रह, सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह।
चलिए, मैं सेल्फ का सबसे पहला आंसर आया है मरकरी, बिल्कुल,
मैं सेल्फ का सबसे पहला आंसर आया
हाँ मरकरी।
हाँ मरकरी।
चलिए, हाँ, तो समझ में आ गया, ठीक है। सबसे बड़ा ग्रह जो है बृहस्पति है और सबसे छोटा ग्रह है जो मरकरी है, बुध है, ठीक है, याद रखना, ठीक है। ये था बच्चों आप लोग का पूरा सवाल, ठीक है। आज चालीस क्वेश्चन, चालीस क्वेश्चन हम लोग आज पूरा कंप्लीट किए, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि आप सभी को सारा क्वेश्चन तो नहीं, लेकिन कुछ तो क्वेश्चन लगभग आ रहा होगा,
क्वेश्चन तो नहीं, लेकिन कुछ तो क्वेश्चन लगभग आ रहा होगा।
ठीक है। चालीस क्वेश्चन में तो अगर थर्टी फाइव क्वेश्चन भी आप कर पा रहे हो तो बहुत अच्छा है, ठीक है, आपकी तैयारी अच्छी जा रही है।
आप कर पा रहे हो तो बहुत अच्छा है, ठीक है, आपकी तैयारी अच्छी जा रही है।
हाँ, सूर्य का निकट ग्रह बुध है, बहुत अच्छा, ठीक है।
हाँ, सूर्य का निकट ग्रह बुध है, बहुत अच्छा।
अब बताइएगा आप लोग कि आप लोग कौन से कौन से क्लास से हो, एक बार ये बता दीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे यहाँ पे नाइन्थ के बच्चे भी जुड़े हुए हैं, और ये भी बताइएगा आप लोग कहाँ से हैं, ठीक है। एक बार मैं यूट्यूब पे देखता हूँ आप लोग को।
कहाँ से हैं, ठीक है, एक बार मैं यूट्यूब पे देखता हूँ आप लोग को।
Flipkart the big billion days. अब पूरा इंडिया करेगा अपडेट।
Class 8, सर हम Class 8 से हैं।
My name is Hare Krishna Mahato and I have done my graduation from LPU with a BTech in computer science.
चलिए ठीक है, हमारे सारे session को ज़रूर देखना।
I have been.
हमारे सारे सेशन को ज़रूर देखना।
हम भी 8 में हैं। एम के जिसान 8 में हैं आप, ठीक है।
शान एट में है आप, ठीक है।
और बताइएगा कौन कौन से क्लास से हैं आप लोग।
और बताइएगा कौन कौन से।
क्लास से हैं आप लोग?
आज मैं क्या किया हूँ ना कि थोड़ा सा कमेंट को स्लो कर दिया हूँ, ठीक है। कल से मैं उसको क्लियर कर दूंगा। और टाइमिंग एक बार बता दीजिएगा कि आप लोग Class 8 वाले बच्चे कब आप लोग
बता दीजिएगा कि आप लोग Class 8 वाले बच्चे
एक्टिव हैं, ठीक है, कब आप लोग लाइव क्लास में जुड़ना चाहते हैं, वो एक बार टाइमिंग बता दीजिएगा।
कब आप लोग लाइव क्लास
खूंटी से हैं, ठीक है, झारखंड के साहिबगंज से। सर हम Class 8 से हैं। सर आपका क्लास बहुत अच्छा लगा, थैंक यू सर। अच्छा ठीक है, ठीक है, तुम्हें भी धन्यवाद।
क्लास बहुत
हाँ बोकारो से हैं आप,
ठीक है, ठीक है, धन्यवाद। हाँ
you are great sir.
Bokaro से
Nancy ji,
great sir.
Class 8 Jharkhand Hazaribagh से। अच्छा आप हजारीबाग से हो, ठीक है, मैं भी हजारीबाग से हूँ, ठीक है।
हजारीबाग से ठीक है, मैं भी हजारीबाग से हूँ, ठीक है।
हाँ
हाँ
बुद्ध, हाँ 7 बजे पीएम है ना,
हाँ सात बजे पीएम है ना,
7 बजे नहीं तो आ-, 7:30 बजे कर सकते हैं, ठीक है। 7:30 बजे हम 8 का ले लेते हैं और 8:30 बजे 9th का ले लेते हैं।
ले लेते हैं और साढ़े आठ बजे नाइन।
अच्छा कृतिका कुमारी, अच्छा सर चाहे आप जब भी ले सकते हो। अच्छा अच्छा,
कृतिका कुमारी सर
नहीं एक बार सभी को ही बताएंगे, ठीक है, सब अपना वोटिंग करेंगे कि आप कौ-, कितने बजे अच्छा रहेगा, 7 बजे 8 बजे। देखो अभी गर्मी का सीज़न चल रहा है, ठीक है, तो लोग तो 10 11 12 बजे सोते हैं लगभग।
चल रहा है, ठीक है,
हाँ 8 पीएम में सर।
बारह बजे।
अच्छा जो मैं अभी आज जो क्लास लिया वो, वो टाइमिंग ठीक है। हिंदी का लाइव, हाँ बिल्कुल सब चीज़ का लाइव करवाया जाएगा।
हिंदी का लाइव, हाँ बिल्कुल सब चीज़ का लाइव करवाया जाएगा।
Hired by the tech giant Google at a
I am all time free sir, ठीक है Nancy ji.
All time free sir.
Class 8 sir WhatsApp के पे कुछ भेज दीजिए ना नोट।
Class है सर, व्हाट्सएप पे कुछ भेज दीजिए ना।
ठीक है ठीक है, मैं टेलीग्राम से आप जुड़ सकते हैं, ठीक है, टेलीग्राम से, इंस्टा से, ठीक है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, ठीक है। और ये जो सेशन ख़त्म होने के बाद बच्चों आप लोग को ये पूरा जो है आप लोग का
खत्म होने के बाद बच्चों आप लोग
बाद में अपलोड कर दिया जाएगा चैनल पे, ठीक है, विजिट कर लेना जाके। सर टेलीग्राम लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको नैन्सी जी।
सर टेलीग्राम लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको।
सर हम Class 8 में हैं, ठीक है। तो आज का सेशन हम लोग यहीं ख़त्म करते हैं, ठीक है। बाकी फिर हम लोग कल मिलेंगे। टाइमिंग आप लोग को एक बार हम सेट करके बता देंगे, ठीक है, कि कौन सा दिन हर दिन लेंगे हम लोग टेस्ट, ठीक है।
करके बता देंगे, ठीक है, कि कौन सा
हाँ, और बता देता हूँ कि Class 8 का जो है ना, Class 8 का प्रत्येक सब्जेक्ट का आठ आठ मॉडल सेट को कंप्लीट करवा दे रहे हैं, ठीक है। प्रत्येक सब्जेक्ट का जितना भी सब्जेक्ट है सभी का हम लोग आठ आठ मॉडल सेट को कंप्लीट कर रहे हैं। तो आप पूरा चैनल को विजिट करें और आठ आठ सेट को पूरा कंप्लीट करें, ठीक है।
आठ आठ मॉडल पूरे चैनल को
उसके बाद फिर हम लोग टेस्ट लेंगे कि कौन कितना कैसे पढ़ा है, हाँ
टेस्ट लेंगे कि कौन कितना कैसे
ऊपर ऊपर से पढ़ा है कि ध्यान से पढ़ा है, वो भी देख लेंगे हम लोग।
ऊपर से पढ़ा है कि ध्यान से पढ़ा है, वो भी देख लेंगे।
ठीक है, ठीक है। चलिए मैं इस सेशन को बंद करता हूँ, ठीक है, क्लोज़ करता हूँ अब। फिर मिलते हैं हम लोग अगले लाइव में या फिर अगले वीडियो में, आपको ज़रूर दिखूँगा, ठीक है।
अगले लाइव में या फिर अगले वीडियो में आपको ज़रूर दिखूँगा, ठीक है।
गुड नाइट सबको, गुड नाइट, ठीक है,
गुड नाइट सबको, गुड नाइट।
बाय बाय सबको।